आसलाम विक्म स्टूडेंट्स, मेरा नाम है वसीम जाकत, मैं हो आपका टीशर, अपका होस्ट, अपका दोस्ट तो हम दोग आज शुरू करने जा रहे हैं BA की English तो इसकी मैं आपको कुछ जो है वो रोटीन बता देता हूं जिसको हम लोग फालो करेंगे आने वाले टाइम में तो ऐसा होगा कि BA की English है इसमें poetry का section है short stories और plays का section है, one act plays का और उसके बाद इसमें है English novel हम लोग इन चीजों को discuss करेंगे तो gradually हम लोग इनको साथ लेके चलते रहेंगे तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे A New Anthology of English Words से मतलब जो poetry के section है हम लोग वहां से start करेंगे इसकी रोटीन यह होगी poetry के section में बाकी स्टोरी जो subject हैं जब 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 उनका जिकर होगा जब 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 वह स्टार्ट किये जाएंगे तो मैं आपको बता दूँ कि उनकी रोटीन क्या रहेगी तो अभी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं poetry तो poetry के बारे मैं आपको यह बता दूँ कि सबसे पहले poetry में हम लोग poem जो है उसकी translation करेंगे मैं आपको सादा English में पोइम आपको समझाने की कोशिश करूँगा और उसके साथ थोड़ सा इसको elaborate करूँगा इसके बाद क्या होगा मैं आपको जो writer है जो poet है उसका थोड़ सा introduction कराऊँगा उसका जो note a group work है उसके बारे मैं आपको बताऊँगा और उसके बाद जो अगला step है वह यह है मैं आपको लेकर चलूँगा उन questions और answer के सरव जो के expected हैं board में आ सकते हैं और मैं अपने ब्लॉग पे questions को लिखने की strategies आपको बता दूँगा कि आप किस तरह कम contents को use करके आप एक से ज्यारा questions जहें generate कर सकते हैं तो काफिया आपके लिए helpful होगा और मैं कोशिश करूँगा कि यह काम है जितनी जल्दी मुकमल हो सकें जल्दी मुकमल किया जैसे कि ताकि आप exam के point of view से बहुत जल्दी प्रिपेर हो सकें चलिए शुरू करते हैं William H. Davis की William Henry Davis की फर्स्ट पॉइम है लाइशेर वहां से हम लोग शुरू करते हैं तो लाइशेर जो है वो फुर्सत का वक्त है उसके बारे में यह point है तो William H. Davis जो है वो क्या थे कि वो एक tram थे मतलब वो जो बेघर लोग होते हैं बेघर लोग से मुराद कि जो अपना अपने घरों से निकल जाते हैं और अपनी लाइफ जो हो ट्रैवलिंग में गुजारते हैं बहुत से दुनिया गूंते हैं तो वो एक tram थे और उन्होंने अपनी पोटो वाइग्राफी भी लिखी है The life of a super tram और दूसरा और उनकी notable work भी शामिल है और इसके अरावा उन्होंने The song of joy लिखी है जिसमें layer poem शामिल है तो हम लोग इन season को discuss करेंगे आने वरे time में तो फिलहाल layer को हम लोग simple translation करने के कोशिश करते हैं और मैं आपको explain करूंगा What does the poet want to say? What is this life if full of care We have no time to stand and stare इस जिन्दी क्या है? आगर ये मुश्किलों से परिशानियों से फिकरमनियों से भरी भी है We have no time to stand and stare हमार बस इतना वक्त नहीं है कि हम लोग भूके है इस life को enjoy करने के लिए और जो life में nature में beauty है उसको देखने के लिए stare करने के लिए इसको रूप के देखें कि ये beauty जो है कि इतनी ज्यादा है और हमारे इत्कित है हम लोग इसको समेठ नहीं सकते है तो हमारे पस ये time नहीं है आगे बढ़ना है आगे बढ़ना है आगे बढ़ना है आगे बढ़ना है We don't have the set destination कि हमारे पस कोई एक आगे बढ़ना है आगे बढ़ना है आगे बढ़ने की दोड़ में हमारे पास जो पल होता है जो वक्त होता है हम लोग उसको भूल जाते है तो William Henry Davis इंसान की इस पात पे इस आदर पे रिग्रेट करते है हमारे पस time नहीं है time है भी तो हम लोग बौधर नहीं करते इन सारी चीज़ों को देखना इन सारी चीज़ों के तरफ इनको minutely देखना यह चीज़ें हमारे लिए हमें बता रहें है कि life के यह जो लंभा है यह जो time है no time to stand beneath the boughs and stay as long as sheep and cows हमारे पस इतना time नहीं है to stand beneath the boughs आप नहीं है कि हम लोग in brunches के निचे खड़े हो सके and stay as long as sheeps and cows इतनी देर के लिए चीज़ें उतनी देर के लिए nature को देखें जितनी देर के लिए sheep and cow the animals he's talking about the animals जितनी देर के लिए animals जो है nature को इतनी देर के लिए जो हमारे पस enjoy करने का time नहीं है the poet is regretting again तो अब next year no time to see when woods will pass जब हम लोग जंगलों से गुजरते हैं जंगल, woods means jungle जब हम फार से जंगल से गुजरते हैं when woods will pass where the squirrels hide the nuts in the grass कि जो squirrels है, जो गलेहरिया है देखें, पतल लोग कितनी हुपसूर्ती है poet ने एक माइनूर सी चीज को डिसक्स किया है कि जो squirrels है, जब nuts लेती है अपने साथ जो मतलब nuts है मुराग, peanuts हो सकती है अपना almond है, walnut है यह जितने भी अपना pistachio है, cashew nuts है यह जितनी भी चीज़े है, all these are nuts तो यह जो nuts है, इनको छुपाती है अपने खाने के लिए, छुपाकर रखती है ग्रास में हम लोग इसको देखें, कितना ही innocent view होता है और उस innocence की height होती है हम लोग इसको enjoy नहीं करतें तो हमारे पस इतना भी time नहीं है, कि हम लोग वहां पर रुकें और उनकी शिरातों को, उनकी खुबसूर्ती को, उस मस्तुमियत को देख सकें और enjoy कर सकें No time to see in broad daylight, strength full of stars like skies at night हमारे पस दिन की जो light होती है, broad light होती है उसमें जो sunlight strength पड़ती है तो आप देखें वो जिल मिल, जिल मिल करते हुए तारे से नदर आते हैं तो हमारे पस इतना भी time नहीं है, कि जो जिल मिलाती हुई जील है उसमें दिन के वक्त चमकने वाले सितारों को देख सकें तो कितना खुबसूरत मनजर होता है, कितना fascinating scene होता है हम लोग उसको enjoy नहीं कर सकते हैं वह पस तना time नहीं है, कि हम लोग वहां पर खड़े होके enjoy कर सकते हैं आप रहे कि बच्चे कितने मसूम होते हैं वो इस nature को enjoy करते हैं जो अपना animals हैं वो खड़े होते हैं वो relax करते हैं जैसे कि जिकर कर चुके हैं no time to stand beneath the balls and stay as long as sheeps and cows यह हम लोग जिकर कर चुके हैं कि यह जो चीजे हैं जिनका हम लोग जिकर कर रहे हैं इस वक्त इसको enjoy करते हैं साई मानों पच्चे लेकिन जब हम लोग जिंदगी के दोड़ में शामिल हो जाते हैं तो फिर हम लोग इन चीजों का enjoy नहीं करते हैं तो आगे चलिए no time to see at beauty's glance and watch her feet how they can dance beauty को देखने का time नहीं है a glance beauty को देखने का time नहीं है और हम लोग यह देखें कि उसके जो feet है how they can dance वो जो उसके पाउं है थे रखते हुए पाउं वो कैसे लगते हैं कितने खुबसूरत लगते हैं तो beauty को यहां पर personify किया गया है personification यहां पर की है beauty की मतलब personify किया गया है एक खुबसूरत लड़की में ठीक है beauty as it is itself जो कोई चीज है तो नहीं है beauty जो हम लोग कह सकें beauty is found in everything everything मतलब हर चीज में beauty होती है beauty तो देखने वाले की आंक में होती है जो से हर चीज में नजर आती है तो जो हर object है वो खुबसूरत है nature में खुबसूरती ही खुबसूरती है beauty ही beauty है but here the beauty means specifically beauty को यहां पर किस चीज के तोर पर प्रिजेंट किया गया लेकिन we don't have the time हम पर पस टाइम नहीं है हम लोग बहुत ज़रा busy है हम life के pursuits में बहुत ज़रा busy है हम लोग परसूर कर रहे है success को हम लोग failure से भाग रहे है हम पर पस जो time है जो लंभा है उसको तो हम जी नहीं रहे बस अगला आने वाला time अगला आने वाला लंभा बहतर हो अगला आने वाला लंभा बहतर हो बस इसी के लिए हम लोग उसी दोड में लगे हुए है और जो वक्त मुझूद होता है उस वक्त को हम लोग जीते नहीं है तो चलिए आगे बढ़ते हैं no time to wait till mouth till her mouth can enrich its smile her eyes began कि हमारे पास वक्त नहीं है मुस्क्राहट को देखने का कौन सी मुस्क्राहट जो कि her eyes began mouth पे enrich होती है eyes से began होती है मतलब वो smile जो वो मुस्क्राहट जो आँखों से चुरू होती है और फोंटू पे आके हतम होती है हम लोग उस मुस्क्राहट को भी देखने का हमारे पास टाइम नहीं है मतलब कितने हुबसूरत अंदाज से उनमें smile के सफर को बियान करते है मुकंब जर्नी अफ़ समायल वो उनमें यहां पे बियान कर दिया है कि जो आँखों से हिरू होती है होंटों पे हतम होती है कितना मुथसिर लमहा होता है लेकिन हम लोग क्या करते है वो डोनट हैव टाइम तो एंजॉय इट समायल इतना भी वक्त नहीं है कि इस ट्रेवल को एंजॉय कर सके तो जो पोईट है वो अपनी बात में दरुस्त है वो सही कह रहे है कि हमारे पास इस स्मायल को एंजॉय करने के लिए छोटी छोटी जो डिटेल्स है इन्हें एंजॉय करने के लिए हमारे पास टाइम नहीं है अब पूर लाइफ फुल अफ केर अगर जिनकी ऐसी ही है मतलब केर से वरी से परिशानियों से भरी हुई है यह बहुत पूर है बिचारी है मतलब हम लोग कहें ना that we are successful with this life तो no this life is poor यह जो जिनकी है यह बिचारी है यह लचार है यह वेबस है यह अच्छी नहीं है यह फुल अफ केर अगर यह ऐसी परिशानियों से भरी हुई है हम मुझूदा लंभा जो है उसको जीते नहीं है तो पिर जिनकी अच्छी नहीं है we have no time to stand and stare हमारे पस time नहीं है रुकें and stare enjoy करें, stare करें देखें चीजों को यह हो गया आज की point आने वाले टाइम में आने वाले वीडियो में में कोशिश करूँगा कि आपको William A. Davis का थोड़ा सा introduction करवा दूँ उनका जो notable work है उसके बारे में बता दूँ और अगली ही वीडियो में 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 कोशिश करूँगा कि आपको questions बता दूँ जो expected है युनिविस्टी के examiner